कि लिए आजकी शर्चा में कई मेमान जोद रहा हैं मिर्सी जोन वार से वह भारीष पत्छान वे पें नेटिटिव में लेकिन हो फिरोवमेंट पर दोप कर दिया मैं कि मैं करेक्रेवन का पार्ट नहीं बाद सकते मेरे साथ इस चरठा में सुबूहि खान है में 7 अब प्रश्चा में जो की पीश पार्टी शान्तिवाली पार्टी से हैं मेरे साथ इस कर्फ़ी से में फिरोस बख्त हैं झो मैं करता हैं टिस जो ढूब वो गलत थे लेकिन उन नारों को पब्लिसाइज करके उन नारों पर सियासत करके क्या हासिल हो जाएगा अमीज जी जो इस देश की किसी भी कम्यूनिटी को ये गाली देकर नारे लगाते हैं वो देश के सबसे बड़े दुश्मन है आईसिस से जादा सतरना किया अतगवादी है जो किसी जाती के नाम का धर्म का नारा लगाते हैं हमें याद है जब 1990 में वो बड़ी बड़ी तकरीरे चुराहों पर लगती थी जो नहीं राम का वो हराम का मुल्लाओं के दोस्थान शंसान या जी आपका ओडियो देखिए कड़ आपका ओडियो कड़ गया है मैं सीधा रूप करता हूँ कपल मिश्रा का इस चर्चा में कपल मिश्रा इन्हों ने तो पता ने किस किस चीस के साथ उस नारों को कमपेर कर दिया मेरे साथ दुबारा जूर गए हैं शान्ती वाली पार्टी के शदाप चौहान शदाप चौहान अपनी बाड़ी को कम्प्लीट करी है हमारा मानना ये है कि अगर कोई मर्यादा पूर श्रीराम के बारे में अगर किसी नापती जनक टिपड़ी की हम उसके भी खिलाफ हैं लेकिन ये नारे सदन के सो मिटर दूर लगते हैं इसका मतलब कोई आतंगवादी आकर के हमारे प्रधान मंतरी पर हमला कर जगता है देश की शुरक्षा जब राजधानी में लोग शुरक्षित नहीं है जब राजधानी में आतंगवादी पूर दूर है अब है अब कहरे थे देखिये ये लोग आईस आईए जो नारे लगा रहे है वो आईए साइए से भी खतरनाक है मैं कपिल मिश्रा करता हूँ कपिल मिश्रा क्या अश्विनी उपाध्या है आईएस आईएस से खतरनाक लोगों को उन्होंने इस कारेक्रम में बुला लिया था जो बात शदाब चौहान कह रहे है सबसे पहले तो हमीश भाई मेरे को बड़ा दुख हो रहा है ये वारिस पठान कहां भाग गए मैं तो उनसे बातचीत करने के लिए आया था लेकिन मेरे को शक था कारक्रम शुर्योंने से पहले वो भागी जाएंगे और वैसे ही हुआ है खैर कभी कभी ना कभी तो सामना होगा और वैसी का उनके भाई का कब तक भागते रहेंगे चाहता कि ये अश्वनी उपाध्याई जी की बात है हमीश भाई पूरा देश जानता है अश्वनी उपाध्याई कौन है भारत के सुप्रीम कोट में 101 जन्हीत याचिका है डायर करने वारा वो व्यत्ती जिसकी कोई भी जन्हीत याचिका अस तक रिजेक्ट नी हुई है आज जब वो थाने में बंद थे तब भारत के सुप्रीम कोट में MP और MLA को लेकर जो ओडर आया है राजनेतिक पार्टियों को लेकर जो ओडर आया है चुनाओ सुधारों का जो ओडर आया है वो अश्वनी उपाध्याई की जन्हीत याचिका पर आया है जो वेक्ति इस तेश में कानून की ताकत का इस्तेमाल समाच के सुधार के लिए और सम्विधान में बदलाओ के लिए कर रहा हूँ उसकी आतकवादियों से तुलना की जा रही है अश्वनी उपाध्याई का पूरा भाशन मैंने सुना है जो जन्तर मंतर पर उन्हों ने द जिम्मिडारी अशुनी उपाध्याई की कैसे हो सकती है है माजी ये सवाल उठा रहा हूँ कि पूलिस निमानता हूँ कि पूलिस ने तो छे गूंठ के पुलिस ने कोई ठीक गिरफ्तारी की है और इसके उपर हम लोग सवाल उठा रहे हैं हम उनके गिरफ्तारी का विरोध कर रहे हैं अभी भी मैं पटियाला हाउस कोर्ट में यहां पर उनके मामले की सुनवाई अभी चल रही थी फैसला अभी शुरक्चित रखा गया है और मु गिरफ्तार करके रखना यह दिल्ली पुलिस के उपर उनके कारेप्रणारी के ऊपर थोड़े सवाल खड़े करने वाली बात है क्योंकि यह कोई तरीका नहीं है अश्वनी उपाद जाए के साथ करने का हम इसका विरोध कर रहे हैं अगर आपको गिरफ्तार करना है आप ना कायकरम के ऊपर कायकरम के मंच में कोई बात नहीं बोली गई उनके द्वारा कोई बात नहीं बोली गई कायकरम के खतम होने के बाद चार घंटे बाद कायकरम के खतम होने के किसी बात के ऊपर आप अगर अश्वनी उपाद्धाय को पकड़ते हैं तो यह जाधती है बताई बताईए आप शदाब चोहान क्या आपको लगता है कि आप वाकई अश्वीनी उपाध्धाय का दोश्या अला कि पुलिस अपने तरीके से कारवाई करी है लेकिन जहां तक भड़काऊ तंतर की बात है तो भड़काऊ बाते क्या-क्या किस ने बोली अगर उसकी तेह में थे और मौजूदा मिनिस्टर ने कहा था गोली मारो सालो को इस तरह की बात करने वाले हमें बताएंगे दूसरी चीज मेरे से मैं एक सवाल कर रहा हूं कि एक हिंदू रक्षा दल का पिंकी चौधरी इस पर्ष्ट रूप से कहता है कि सभी लोग हमारे थे अश्वेनी के हम हमारे लोग थे हमारे बुलाएंवे लोग तो जो उपनलीस बात को स्विकार कर रहे हैं जो पनलीस विकार कर रहे हैं उनके वारे में क्यों नहीं कहा जाता है आखरी पॉइंट मिश्रा और यह सब लोग वही कर रहे हैं जो आईसिस चाहता है और हिंदुस्तान के मुसल्ब जाओ तो और यह मैं तो कहीं देख चाहिए रहूं कि मैं तो कहीं रहुखिआते ống जाते यह यह फिरya क्यों जाते हूं जाते हो बदरपार्ट ट्यारी करभा चण हो ईक नूद कने लिए तुम मेरे होते हैं तो सांती से मेरी पास सुनों तसली से मेरी बात करूं जाएगा ना पुरा लग जाएगा जिल्का दोरा पर जाएगा आपको इतना घुइवाइए कि तुम्हें को दिल का दौरा पड़ता है मुझे ये मालूम है तुमको पेजिश हो रहा है ये शादाद चौहां कैसे हमसे सवाल कर रहा है स Kapitif में आपका रूगा निधिया लेकिन काफिन में अपनी बात को रखे तस्क्रीम वानी इंतार करें शादार में आपका रूप करूँगा ना जावा मस्जिद यहां आ रही हैं मुझे रखता है कि विश्य पर रहना चाहिए कपल मिश्रा आप अपनी बात को रखिए देखिए मैं पिंसरे अमीश भाई ये बात कहना चाहता हूं कि अश्वनी उपार जाए उनके मुद्दे और उनकी बाते बहुत गंभीर हैं वो जनसेंग का अंडियंटरंड की बात कर रहे हैं वो कॉमन से